स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो आज हम Survivor adventure का एपिसोड थ्री बना रहे हैं। तो चलिए कनेक्ट करते हैं जल्दी से। और आज मैंने नेट बंद किया है, शायद आज नहीं आएगा वीडियो। स्टार्ट। तो गाइस मुझे डेली बोनस मिला था, पाँच पका हुआ मीट मिला था डेली बोनस में। तो मोबाइल थोड़ी हैंग हो गई थी, इसलिए मैं पाँच पका हुआ मीट डेली बोनस का आपको दिखा नहीं पाया। अभी दिखा देता हूँ। ये देखिए मेरे इनबॉक्स में आ गया है। फ्रेश वाटर कहाँ से आ गया? तो गाइस मेरे हिसाब से वो फ्रेश वाटर था। तो गाइस पाँच पका हुआ मीट नहीं मिला था, पाँच फ्रेश वाटर मिला था, शायद मैंने गलत देख लिया था। तो हमें पाँच वाटर मिला है, ये देख सकते हैं आप, पाँच वाटर। लेकिन अभी हमारा वाटर यहाँ एट्टी परसेंट है और भूख एट्टी सिक्स परसेंट है। और ये हमारी हेल्थ है सेवेंटी परसेंट। हेल्थ यहाँ दिखती है रेड रेड, सेवेंटी परसेंट है, अभी इतनी फुल नहीं है, यहाँ तक खाली है। और वाटर सेवेंटी नाइन हो गया और फूड एट्टी फाइव हो गया। बैट को इसमें रख लेते हैं, क्लोज। तो चलिए गाइस आज हम एक्सप्लोर करेंगे इस आइलैंड को। आज हमारे बीच में कोई नहीं आ सकता। तो गाइस मैंने पिछले दिन में बोला था कि मैं पता करके आऊँगा मीट कैसे पकाते हैं। तो मेरे पास अभी एक मीट है, मुझे इसे पकाना है, तो उसके लिए स्टोव बनानी पड़ेगी। जी हाँ, तो इसके लिए बीस पत्थर चाहिए। तो पत्थर हमें पिकैक्स से मिलेगा, तो चलिए पिकैक्स से पत्थर तोड़ते हैं। अरे भाई इसको तोड़, कहाँ तोड़ रहा है तू? अरे भाई इसे तोड़ना है। अरे लग रहा है ये ऊपर से ही टूटेगा। ये क्या हो रहा है? आ टूटा टूटा। इसके लिए थोड़ा समय लगेगा गाइस। ये बीच बीच में रुक क्यों जा रहा है? पीछे कौन है मेरे? अरे यार मैं तो भूल गया, यहाँ तो भेड़िया है। अरे यार मेरे पीछे ना लग गया ये। इधर से तोड़ता हूँ। यार ये क्या लैग है यार, मुझे अब गुस्सा आ रही है इस पत्थर के ऊपर। यार ये भेड़िया नहीं रहता तो काम हो जाता।
यहाँ छुप के, अरे यार, ओ नो ओ नो, ये मेरे, व्हाट, इसने सिर्फ इतनी से मारा मुझे। मुझे लगा ये एक बार में मुझे मार देगा, लेकिन ये तो बहुत धीरे मारता है, मतलब बहुत कम मारता है। मैं जा रहा दूसरा पत्थर तोड़ने। यार ये पत्थर तो एकदम बकवास है। आग ले ले भाई तब तक। अरे यार उधर भी तो भेड़िया है यार, जिधर देखो उधर भेड़िया है। ये रहा पत्थर, इसको तोड़ते हैं। तो कहाँ है? यही तो है, तो ये क्यों नहीं टूट रहा है अब? जल्दी से टूट जा। कितना मिला? फिर नौ ही तो मिला है। तो गाइस थोड़ा सा समय लगने वाला है। इसमें फ्लिंट भी मिल रहा है। अरे यार, अरे यार रुक जा भाई। सोलह ठो मिल गए, चार और चाहिए। और कोई पत्थर तो अपन को अभी नहीं दिख रहा है। देखूं तो भाई, चल भाई चल, धीरे धीरे चल के देखते हैं। उधर है, उधर भी नहीं है पत्थर, वही पत्थर तोड़ना पड़ेगा हमें मार खा खा के। बहुत अच्छा, दो और मिल जाए बस हमारा काम हो जाएगा। अरे यार ये, हाँ बहुत अच्छे। अरे यार थोड़ा सा बस बचा है यार। यस यस यस, अब हम स्टोव बना सकते हैं गाइस। तो स्टोव बनाते हैं। स्टोव बन चुकी है। तो हम स्टोव को tent के पास लगाएंगे। तो अभी चलते हैं हम tent खोजने। उसी के, उसके पार है ना, तो मुझे उसे तोड़ना पड़ेगा।
यार ये भेड़िए से मार भी खानी पड़ेगी मुझे। ये इसी से टूटेगा ना। ओ ये क्या है? व्हाट, मुझे स्टोन एक्स मिली, वो भी फ्री में। चलो भाई मेरा तो काम हो गया। ये वाली स्टोन एक्स टूट जाएगी तो एक तो बची रहेगी। ये मुझे मार रहा है पीछे से बहुत ज़ोर से। इसका अटैक इस लकड़ी के गट्ठर पे भी लग गया, तो लकड़ी का गट्ठर का हेल्थ भी कम हो गया। मेरा, मेरा तो फ़ायदा हो गया भाई थोड़ा सा। तो भाई टूट गया बस आखिरी। यस यस यस, भागो। ओ नो, बाय बाय भेड़िए। वो क्या है, वही tent क्या हमारा? मेरे ख्याल से वही है। ये बोर्ड रहा, ये रहा board. There should be some supplies. Hope it helps to provide me with shelter and food and water. I connected the canyon with a bridge. Do not thank. Canyon bridge? Bridge तो वहाँ है भाई, कैन्यन कहाँ है? कैन्यन वहाँ तो ब्लैक बियर है भाई। कैन्यन तो मुझे नहीं दिख रहा है अभी, छोड़ो बाद में देखा जाएगा अगले एपिसोड में। तो हमें अपना गाइस tent मिल चुका है। ये क्या है? पानी की बाल्टी, इससे तो पानी निकाला जाता है। ये क्या है? इसको तो आगे देखते हैं। स्टोन वेल, पानी निकालने वाला कुआँ है गाइस ये। तो यहाँ पे इस बाल्टी को रख देते हैं। यस, आधे घंटे में, आधे घंटे में गाइस हमारा पानी ये वा, खाली वाटर बकेट से इसमें पानी भर जाएगा। बहुत अच्छे। तो भाई इसमें तो हमारा फ़ायदा हो गया बहुत। tent तो बहुत काम का चीज़ है भाई। चलो अब स्टोव लगाते हैं। स्टोव tent के अंदर लगाएं भाई, tent के पास इधर लगाते हैं कोने में, ताकि कोई देखे ना, लग जाएगा ना। हाँ पेड़ के पास लगाते हैं, लग जा भाई। यस यस, हमारा tent लग चुका है, यानी कि स्टोव, वो भी tent के पास। यूज़।
ओ फ्रेश वाटर भी इनमें बनता है। ओ, मैं समझ गया। जो खाली बाल्टी रहती है, उस खाली बाल्टी से हम नदी में से पानी निकालेंगे तो गंदा पानी निकलेगा, जैसे कि अभी देख सकते हैं डर्टी वाटर डर्टी वाटर निकलेगा। और उसी एक डर्टी वाटर से स्टोव में आके हम फ्रेश वाटर बना सकते हैं और फिर उसको पी सकते हैं। ये देखिए, ये पका हुआ मीट तीस सेकंड में बन जाएगा। एक ही बनाना है हमें। चलिए बनाते हैं। रोस्टेड मीट इसके लिए थोड़ा सा समय लगेगा, तब तक हम घूम लेते हैं इधर उधर। देखते हैं अपने tent कैसा है भाई हम लोग का। ये क्या है? तो कैंप फायर लग रही है। फिल? ओ भाई, स्टोव में से भी मीट पकता है और इसमें से भी। स्टोव में मीट डाल के पकाएँगे तब उसमें भी पकेगा। अगर स्टोव वो खाली नहीं है तो इसमें भी पका सकते हैं हम। इधर से ऐसे ड्रैग करके मीट ला देंगे तो ये भी आधे घंटे में पक जाएगा। जैसे हमारा पानी आधे घंटे में निकलता है। निकल, देखिए ट्वेंटी सेवन मिनट अभी बचा है। तो रात भी बहुत हो गई है गाइस। ये tent के अंदर भी हम जाके, और मुझे एक चीज़ पता चली है, इस हाथ को दबाने से हम सो जाएँगे। तो सो के देखते हैं एक बार। Do you want to sleep you will regain health by sleeping for a while अच्छा अगर हम सो जाएँगे तो हमको हेल्थ मिलेगी। हेल्थ हमारी इतनी घटी हुई है वो मिल जाएगी। और क्या है? This place will become your home और ये जगह जो है, ये हमारा घर बन जाएगा। तो भाई ये तो घर बनाना ही है हमें। ओके। यस। ओ भाई, सुबह हो गई। तो गाइस देख सकते हो आप, सुबह हो गई, एकदम उजाला हो गया। भाई अब एक्स ले लो, इसको क्या करेंगे अब? कंप्लीट, यहाँ लिखा है कंप्लीट, मतलब ये पूरा हो गया। देखते हैं। टेक, ये रहा मीट। हमारा हेल्थ, हमारा फूड घट गया गाइस। लगता है सोए थे ना, इसलिए सोने के बाद जब उठते हैं तो भूख लग जाती है शायद इस बंदे को। चल भाई खा ले। और गाइस अगर आप इसको दबा के ये वाला जो आइकन है, इस आइकन को दबाएंगे, ओके करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। देखिए डिलीट हो गया। तो मुझे वैसे भी उसे डिलीट करना था। ये पानी एक पी लेते हैं, बहुत अच्छे। हमें थोड़ा और खाना चाहिए। चलिए देखते हैं हमारा पानी हुआ अभी कि नहीं। ओ पानी का समय उतना ही है लगभग, मतलब सोने से समय नहीं घटता है। ओ ये बेरी लेके खा लेते हैं, एक ही मिलनी थी यार।
चलो गाइस, तो मैं सोच रहा हूँ कि अगले एपिसोड में हम वुल्फ को मारने की कोशिश करेंगे, भेड़िए को। हो सकता है कि हम भेड़िए को मार पाएँ। मैं फालतू का डर रहा हूँ उससे। ठीक है, तो कल ट्राई करेंगे गाइस। मार, मारने के बाद उसमें से बहुत सामान भी निकलेगा, तो सामान भी हमारे काम का ही होगा। तो गाइस मेरे ख्याल से आज के लिए बस इतना ही। आज हमने अपना टेंट खोज लिया और स्टोव भी बना लिया अपना, और मीट भी पका के खा लिया, और हमने ये कैंप फायर भी खोज ली अपनी, और ये स्टोन वेल भी खोज ली जिसमें से पानी निकलता है। तो गाइस अगले एपिसोड में हम जानवरों को मारने की कोशिश करेंगे और भी बहुत कुछ करेंगे। तो इस एपिसोड में इतना ही गाइस। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस, और अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर करिए ताकि वो भी मेरी वीडियो देख सकें। तो guys bye bye, tata, see you.